Welcome back traders, natural gas का अपडेट लेते हैं। देखिए यहाँ पे आज के दिन में ऑप्शंस एक्सपायर हो जाएंगे एंड ट्वेंटी एट्थ मई का यहाँ पे नेचुरल गैस फ्यूचर का एक्सपायरी है। ट्वेंटी फिफ्थ जून जो एडजस्टमेंट चल रहा है वो पैंतीस टू हंड्रेड थर्टी फाइव के आसपास में ट्रेड कर रहा है। कल इन्वेंट्री रिपोर्ट्स आए, यहाँ पे जैसा हम शुरू से डिस्कस कर रहे थे मोमेंटम बना हुआ था, यहाँ पे इन्वेंट्री रिपोर्ट्स पॉजिटिव एंड पर रहे। डिमांड जो थी यहाँ पे देखो फोरकास्ट था कि 84 बिलियन बचेगा, जो एक्चुअल रहा वो 78 बिलियन मीट्रिक क्यूब रहा, तो 6 बिलियन के आसपास जो है यहाँ पे demand on a higher end थी। देखो एक फैक्टर यहाँ पे आपको ये समझना है कि अभी तक जो डेटा आ रहे थे उसके अंदर कंपैरेटिवली ज्यादा थी डिमांड, यहाँ पे जो डेटा है डिमांड उसमें ज्यादा थी, बट यहाँ पे फॉरवर्ड लुकिंग जो इन्वेंट्री यूज होती हुई नजर आ रही है उसके बेसिस पे अगर हम लोग देखें तो एक डाउनसाइड जो है हमें देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे एक और फैक्टर ये समझना है कि सिर्फ इसकी वजह से, दो वीक्स की वजह से ये जो रैली थी उस हिसाब से काफी मैसिव रैली रही है, तो ये फैक्टर आपको समझना चाहिए। एनीवेज 245.2 का हम लोग का रेजिस्टेंस बैंड था, 243.244 ही एक्चुअली यहाँ पे टच करके नेचुरल गैस नीचे हेड डाउन हुआ। दो सौ सत्रह रुपये दस पैसे के नीचे क्लोजिंग मिल गई है। मैं आपको उस दिन भी ये चीज़ कह रहा था कि जिस दिन आप देखें ऑप्शंस एक्सपायर होंगे उसी दिन यहाँ पे हमें डाउन साइड देखने को मिल सकती है, बिकॉज तब तक प्रीमियम सब कुछ ईट अप कर चुका होगा। वही चीज़ हुई यहाँ पे। अगर हम लोग देखें ये जो जोन है ये इंपॉर्टेंट जोन है एंड यहाँ पे अभी हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है नेचुरल गैस। अगर क्लोजिंग यहाँ पे, अ, दो सौ सत्रह रुपए के ऊपर मिलती है तो वो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव साइन रहेगा एंड ये जो जोन है फिर प्रिवेल करता हुआ ज्यादा नजर आ सकता है। देखो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे बात करें तो एक मेजर मोमेंटम यहाँ पे कल हमें देखने को मिला था 23 मई को रात को, एंड उसके बाद में आज अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे शुरू शुरू के अंदर हमें छोटा सा मोमेंटम देखने को मिला। यहाँ पे फेक हो गया ब्रेकआउट एंड उसके बाद में जो ब्रेकडाउन आए वो बहुत सॉलिड थे। इस लेवल के आसपास जिन्होंने पोजीशन बनाई होगी ये दो सौ बीस रुपये सत्तर पैसे के नीचे जैसे क्लोजिंग मिली यहाँ पे, तो वो जो है एक अच्छे जोन पे बैठे हुए होंगे। एंड दो सौ सोलह रुपये सत्रह पैसे का इनिशियल लेवल था वो बीट हुआ है। दो सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे पे इस समय नेचुरल गैस ट्रेड कर रहा है। यहाँ से नेक्स्ट जोन जो है वो दो सौ ग्यारह रुपये नब्बे पैसे और दो सौ सात रुपये अस्सी पैसे के हैं। देखो यहाँ पे भी एक सपोर्ट रीजन है जहाँ से नेचुरल गैस रिवर्सल, अ, लेता हुआ नजर आ रहा है हाल फिलहाल के लिए, एंड ये स्टैंड करता है 214.20 के लेवल पे। यहाँ से एग्जैक्ट नेचुरल गैस अगर आप देखो ये डॉजी कैंडल यहीं पे बनाई है। अब दो तीन पॉसिबिलिटीज रहते हैं, यहाँ से इनिशियली एक बार के लिए पुल बैक आ सकता है एंड वापस ये मोमेंटम कंटिन्यू हो, या फिर यहाँ से एक बार को रिवर्सल आ जाए एंड उसके बाद में यहाँ क्लोजिंग मिल जाए, क्योंकि आज ऑलरेडी जो है एक मोमेंटम मिल चुका है। तो ये दो पॉसिबिलिटीज यहाँ से ज़्यादा देखने को मिल सकता है एंड वो एक फैक्टर आपको कंसिडर करना है। ये भी एक चांस है कि दो सौ सोलह रुपये सत्रह पैसे से लेके दो सौ चौदह रुपये बीस पैसे के जोन में ही नेचुरल गैस कहीं क्लोजिंग ना दे। तो यहाँ से खैर इतना अब इससे ज़्यादा मोमेंटम मिलने के एक्सपेक्टेशंस थोड़े से कम रहते हैं, वो एक फैक्टर आपको यहाँ पर समझना चाहिए। बिकॉज आप नेचुरल गैस के पर्सपेक्टिव से देखो, नेचुरल गैस ऑलरेडी इस लेवल से और कितना थ्री एंड हाफ परसेंट नीचे आ चुका है। This is quite big level for natural gas, तो वो एक चीज़ समझनी चाहिए यहाँ पे। With that said, I really hope you guys enjoyed this one. पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी डाउट है please feel free to ask it in the comment section below and I will see you guys in the next one.